हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम बनाने वाले हैं केले की पूरियाँ। ये पूरियाँ आप शाम के चाय के साथ या सुबह के चाय के साथ और बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो। ये पूरियाँ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और अच्छी लगती है। आप इसे अचार या आलू की सब्ज़ी के साथ भी खा सकते हो। तो चलिए बगैर टाइम वेस्ट किए हम देखते हैं इसे कैसे बनाया जाए। रेसिपी की ओर बढ़ने से पहले आपको कहना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए रेसिपी की ओर। यहाँ पे हम सबसे पहले लेंगे banana और बहुत बार ऐसा हो जाता है कि घर पे केले बच जाते हैं और सोचते हैं हम क्या करेंगे। तो यहाँ पे ये रेसिपी सबसे इजी और बेस्ट है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे बहुत ही पके हुए केले थे, तो यहाँ पे मैंने केले को अच्छी तरीके से छिलका निकाल दिया है, छोटा-छोटा बारीक काट लिया है। और अब हम इन्हें मिक्सी में अच्छी तरीके से कर देंगे ब्लेंड। ब्लेंड करते वक्त ये ध्यान रखिए हमें पानी या दूध का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि केले ऑलरेडी पके हुए रहते हैं तो अच्छी तरीके से ये स्मूथ पेस्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा पेस्ट बन के रेडी है। अब हम इसे एक कटोरी में निकाल लेते हैं। अब बिल्कुल यही कटोरी के सहायता से हम जो हमारी आगे की रेसिपी है वो लेंगे। तो ये देखिए मैंने यही कटोरी से दो कटोरी आटा ले लिया है। ये देखिए अब यहाँ पे मैंने ना सूजी ली है, दो चम्मच सूजी ली है मैंने, थोड़ा सा नमक डाल दिया है टेस्ट के लिए। अब देखिए ये केले की पेस्ट से हम धीरे-धीरे यहाँ पे आटा गूंद लेंगे। तो ये देखिए हम यहाँ पे बहुत ही अच्छा आटा गूंद के रेडी हो चुका है। जितनी भी पेस्ट थी हमने सारी डाल दी। अब यहाँ पे मुझे लग रहा है आटा थोड़ा सख्त है तो मैंने इसमें दूध का इस्तेमाल किया है। तो बस अब हमारा आटा बन के रेडी हो चुका है। ये देखिए दो मिनट इसे अच्छी तरीके से गूंद लेंगे। और यहाँ पे मैंने छोटी-छोटी लोइयाँ बना के रखी है, तो आटे को अच्छी तरीके से बेल लेते हैं। अब आप इसे डायरेक्टली कुछ इस तरीके से पूरियाँ बनाकर भी तेल में फ्राई कर सकते हो, या तो फिर इसे आप प्रॉपर शेप देने के लिए कटर्स का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे मैं कटर का इस्तेमाल नहीं करूँगी, यहाँ पे मैं कटोरी का इस्तेमाल कर। तो बच्चों को बहुत पसंद आता है कभी-कभी आप फैंसी शेप्स बना के देते हो तो। तो ये देखिए यहाँ पे मैं राउंड कटोरी से इसे काट रही हूँ।
ताकि सारी पूरियाँ अच्छी तरीके से सिमिलर लगे। तो यहाँ पे मैंने सारी पूरियाँ अच्छी तरीके से बना ली है। यहाँ पे तेल रख दिया है हमने गरम करने के लिए तो अब सारी पूरियों को हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए, पूरियाँ फ्राई करने के पीछे सीक्रेट ये है कि आपको अच्छी तरीके से उन्हें तेल में डुबोना है ताकि हर एक पूरी अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए। तो ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से हम अपनी सारी पूरियाँ फ्राई करके ले लेंगे। कितनी बड़ी या और अच्छी पूरियाँ फ्राई हुई है। तो ये देखिए तो यहाँ हमने सारी पूरियाँ अच्छी तरीके से फ्राई कर ली है। तो ये देखिए हमारी पूरियाँ बनके रेडी हो चुकी है। इसे मैंने सर्व किया है आलू की सब्ज़ी के साथ। आप इसे अचार या चाय के साथ भी खा सकते हो। ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आने वाली रेसिपी के अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। Thank you very much for watching. Bye bye.